सहजन के आपने फ़ायदे तो बहुत सुने होंगे, बहुत बार लोग सुनते हैं पर बनाते नहीं हैं। इसको drumstick भी बोलते हैं। बस एक दो महीने आता है, इसी सीजन में आता है। तो आज मैं सहजन की एक ऐसी रेसिपी बताऊंगी जो कि नहीं खाने वाले भी खाने लग जाएंगे और उंगलियां चाटने को मजबूर हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ सहजन लिया है, इसको दोनों साइड से पहले निकालेंगे तो छिलका आसानी से निकल जाएगा। फिर बीच से हम छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे इस तरह से ना, तो भी इस तरह से करते जाएंगे तो अपने आप ही ये छिलका निकलता जाएगा। बहुत ही आसानी से इसका छिलका निकल जाता है। देखिए इस तरह से काट रही हूँ, आराम से छिलका इसका निकल रहा है, आप देख सकते हैं। इसी तरह से हमें drumstick यानी कि सहजन को काट लेना है। ये आधा किलो सहजन है, इसको पानी से मैंने अच्छे से धो लिया है। एक बर्तन लेंगे, उसमें खाने वाला तेल डालेंगे टू टेबल स्पून। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो पहले मैंने कच्चे आलू लिए, इसको लंबे लंबे काट कर इस तरह से भून लेंगे कुछ सेकंड। उसके बाद सहजन को डाल देंगे। आप दोनों चीज़ों को अलग-अलग भी भून सकते हैं, पर उसमें क्या होता है ना कि तेल बहुत ज़्यादा लगता है, इसीलिए मैं दोनों चीज़ों को एक साथ भून रही हूँ। जब तक हमारा आलू और सहजन भून रहा है तो एक मसाला तैयार कर लेते हैं। उसमें आधा टेबल स्पून मैंने जीरा डाला है, पाँच से सात लहसुन और एक टेबल स्पून मैंने धनिया डाला है। और यहाँ पे काली वाली सरसों लेनी है, अगर नहीं हो तो आप पीली भी ले सकते हैं, पर काली वाले से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। दो से तीन हरी मिर्ची, एक इंच के करीब मैंने अदरक और थोड़ा सा हरा धनिया। और यहाँ पे ले रही हूँ टमाटर। टमाटर बहुत ज़्यादा नहीं यूज होता है, बस एक छोटू सा टमाटर लिया है। उसके बाद इसका अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लिया है यहाँ पे। फ्रेंड्स आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें सरसों बहुत ज़रूरी है, आप काली वाली ले या पीली वाली, पर अगर कोशिश करें कि आपके पास काली वाली हो तो वही ले। मैंने अच्छे से पेस्ट तैयार कर लिया है। इधर सहजन और आलू भी काफ़ी अच्छे से भून चुका है, कलर चेंज हो गया है। तो इस तरह से हमें कर लेंगे ना तो तेल जो भी एक्स्ट्रा होगा निकल जाएगा और बाहर हमें सहजन को और आलू को निकाल लेना है। देखिए तेल जो एक्स्ट्रा था सारा अलग हो गया। उसी में हम थोड़ा सा और तेल डालेंगे एक टेबल स्पून के करीब। टेबल स्पून इसलिए बोल रही हूँ कि बहुत ज़्यादा मैंने नहीं डाला है। उसके बाद मैंने एक बड़ा प्याज लिया है। प्याज लेने के बाद उसे मैंने चॉप कर लिया है, आप काट भी सकते हैं। और उसके बाद तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो प्याज को हमें डाल देना है। और प्याज को हमें इतना भूनना है कि इसका कलर चेंज हो जाए और बस प्याज कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो देखिए ब्राउन कलर हो गया। तो जो मैंने पेस्ट तैयार किया था उसको इसके अंदर डाल देंगे और डालने के बाद हमें गैस का फ्लेम लो रखना है। फ्रेंड्स सीजन में आप सहजन ज़रूर खाइएगा, मैं ये चीज़ बार-बार कह रही हूँ क्योंकि आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि सहजन के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। उसके बाद कुछ बेसिक मसाले जाएंगे, जैसे रेड चिली पाउडर आधा table spoon, one four table spoon हल्दी पाउडर और गरम मसाला वन फोर टेबल स्पून। सारी चीज़ों को डालने के बाद मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। जो जार में हमारा पेस्ट लगा होता उसी में डाल के मैंने इसके अंदर डाल दिया है। उसके बाद मिक्स करके और इसे ढक देंगे तीन से चार मिनट लो फ्लेम पे। देखिए मसाले काफ़ी अच्छे से भून चुकी है, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू फ्रेंड्स आ रही है क्योंकि लहसुन डाला है मैंने। आप लोग लहसुन और प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद मसाला भूनने के बाद जो सहजन और आलू हमने भुना था उसको इसके अंदर डाल देंगे। डालने के बाद पहले अच्छे से इसको चला लेंगे। चलाने के बाद ये थोड़ा सा भुन जाएगा।
इससे क्या होगा कि सारा मसाला सहजन और आलू में चला जाएगा और अच्छे से लग जाएगा। उसके बाद थोड़ी देर ढकेंगे, ढक के हमें भूनना है, यानी कि ढक के थोड़ी देर मसाला सहजन में और आलू में चला जाए तो हमें ढकना बहुत ज़रूरी है मसाला डालने के बाद। फिर उसके बाद अच्छे से भून गया है तो यहाँ मैं पानी डाल रही हूँ। ग्रेवी बहुत ज़्यादा आपको चाहिए तो थोड़ा पानी ज़्यादा डालें, तो मैंने यहाँ डेढ़ कप के करीब पानी डाला है क्योंकि मैं ग्रेवी बहुत ज़्यादा नहीं बना रही हूँ। और उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग हमें नमक डालना है। नमक डालने के बाद यहाँ पे अच्छे से इसको पहले मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमें कम से कम पाँच से सात मिनट हमें इसे लो फ्लेम पे पकाना है। बीच में एक दो बार आप चला सकते हैं। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। बहुत अच्छे से आलू और सहजन पक गया है। देखिए एकदम ग्रेवी थोड़ी थिक हो गई तो गैस को बंद करेंगे। इसको आप चावल के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा फ्रेंड्स मज़ा। मैं अभी यहाँ पे चावल नहीं बनाई हूँ क्योंकि मुझे कहीं जाना था, तो मैंने कहा कि चलो पहले सब्जी बना लेते हैं, आके चावल बनाएंगे। अगर sahjan ki sabji की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।